Rahul Gandhi आपके दिमाग में है, मैंने मार दिया उसको, वो है ही नहीं, मेरे माइंड में है ही नहीं, गया वो। जिस व्यक्ति को आप देख रहे हो वो Rahul Gandhi नहीं है, वो आपको दिख रहा है। शिव जी को पढ़ो, समझ आ जाएगी बात। ऐसे मत हैरान मत हो। Rahul Gandhi आपके दिमाग में है, मेरे दिमाग में है ही नहीं। Rahul Gandhi बीजेपी के दिमाग में है, मेरे दिमाग में है ही नहीं। और ये देश तपस्वियों का है, ये देश पुजारियों का नहीं है। रियलिटी इस देश की ये है।
नमस्ते, मैं हूं Sanjay Dixit और आप देख रहे हैं The Jaipur Dialogues. अब बात जब चलती है Rahul Gandhi की और उनकी Bharat Jodo Yatra की, तो अनायास बाबा तुलसीदास जी का वो दोहा जो है वो कई बार मैं आपको बता चुका हूँ, वो याद आ जाता है और उसको आज के परिप्रेक्ष्य में और Rahul Gandhi और कांग्रेस के परिप्रेक्ष्य में बिल्कुल दोहराया जाना समीचीन है। और वो क्या है? वो ये है कि फूल ही फल ही न बेत, जदपि सुधा बरसहि जलद। यानी कि बेत जो है वो फलते फूलते नहीं है। जदपि सुधा मतलब अमृत और जलद मतलब बादल, कि बादल जो है वो भले ही अमृत की वर्षा कर दें, बेत जो है वो फलते फूलते नहीं है। तो फूल ही फल ही न बेत, जदपि सुधा बरसहि जलद, और मूरख हृदय न चेत, चह गुरु मिलहि बिरंचि सम। कि ब्रह्मा जी जैसे भी गुरु मिल जाएं तो भी मूर्ख के हृदय में चेतना नहीं आ सकती। और यहाँ तो गुरु कौन है? यहाँ है गुरु कन्हैया कुमार, यहाँ है गुरु जयराम रमेश, और यहाँ गुरु अब पता नहीं गुरु कहें चेला कहें खड़गे को, वो हैं, और तरह तरह के और लेफ्टिस्ट आइडियो लोग हैं, और पता नहीं कौन कौन से एक नंबर के मोतिये हैं। तो इन मोतियों के बीच में Rahul Gandhi बिल्कुल अंधों में काने राजा के भांति सुशोभित हो रहे हैं। और अभी-अभी उन्होंने भारतीय परंपरा, भारतीय शास्त्र, भारतीय पूजा पद्धति, इन सब के बारे में अपने विचार देने आरंभ कर दिए हैं। तो मुझे लगा कि यह आवश्यक है कि इनके जो विचार हैं उनके बारे में जो वस्तु स्थिति है उसका कुछ विश्लेषण कर लिया जाए। वैसे तो पता है कि चारों तरफ मोतिये जब बैठे हैं तो बातें तो मूर्खताओं की, मूर्खता की ही होंगी, क्योंकि तीन बड़े बड़े विचार व्यक्त किए हैं। और ऐसा है कि केवल विचार व्यक्त करने से ही यदि कोई महान कहला जाता तब भाई हम तो कहते हैं कि हमारे जो संजय राउत हैं उनसे तो बड़ा महान कोई नहीं हो सकता। वो तो ऐसे ऐसे विचार व्यक्त करते हैं कि जिनका कोई सानी नहीं होता, तो वो महान कहला जाते हैं। तो उन्हीं के कंपटीशन में आजकल Rahul Gandhi है। अब Rahul Gandhi ने एक दो तीन बातें कही। एक तो कह दिया कि साहब कि Rahul Gandhi तो मर चुका है, और Rahul Gandhi मर चुका है, वो इतने अहंकार से कहा जा रहा है Rahul Gandhi मर चुका है, और आप प्रश्न पूछ रहे हैं तो भाई Rahul Gandhi यदि मर चुका है तो वहाँ बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों कर चुक कर रहा है? मरने का अर्थ भी समझ में आता है क्या Rahul Gandhi को कि जब यह बात कही जाती है कि हमारा स्व तिरोहित हो गया है और हमारी ईगो या हमारा अहंकार वह समाप्त हो गया है, हम अहंकार के परे चले गए हैं, हम परा स्थिति में प्रवेश कर गए हैं, तब उस समय जो है वो मैं तो समाप्त हो जाता है। और यहाँ तो पूरी तरह से अकड़ की, अहंकार की, बिल्कुल जिसको कह सकते हैं कि घमंड की ऐसी बू आ रही है जिसमें वो बोल रहे हैं मेरा अहंकार समाप्त हो चुका है, मैं समाप्त हो चुका हूँ, मैं अब मोक्ष को प्राप्त हो चुका हूँ। अरे भैया, जो मोक्ष को प्राप्त हो जाता है ना, वो डिक्लेरेशन नहीं करता, वो घोषणा नहीं करता है। स्वयं उसके आसपास के चारों तरफ के लोग जो है उस सुगंध को और उस आभा को और उस व्यक्तित्व को वहाँ अनुभव कर लेते हैं, जैसा कि परमहंस में महसूस करते थे, जैसा कि स्वामी विवेकानंद के आसपास जो रहते थे उनकी जो व्यक्तित्व का जो प्रकाश था वो सभी को आलोकित कर देता था। जैसे आज भी जब किसी सिद्ध मंदिर में जाते हैं तो लोग उसका अनुभव करते हैं, वो अनुभूति होती है। भारत की जो वाक की परंपरा है, जो वाक का दर्शन है, उसमें भी यही कहा गया है कि वैखरी मध्यमा पश्यंती और परा। तो ये भाई साहब किस स्थिति में है, साइकोलॉजी की किस स्थिति में है? ये तो वैखरी से भी नीचे कोई यदि मूर्खता का कोई जड़ता का कोई स्तर हो तो उस जड़ता के स्तर से ये बात कर रहे हैं। हुँ? क्योंकि अद्वैत के दर्शन में जहाँ पर एकात्म हो जाता है स्व और परमात्मा, वहाँ तो आदि शंकराचार्य कहते हैं कि <clears throat> मनोबुद्धि अहंकार चित्तामि नाहम, मनोबुद्धि अहंकार चित्तानि नाहम, न च श्रोत्र जिह्वे न च घ्राण नेत्रे, न च व्योम भूमिर्न ज्योतिर्न <clears throat> ज्योतिर्न वायु चिदानंद रूप शिवोहम शिवोहम। तो वो शिवत्व में लीन जो व्यक्तित्व है वो इस प्रकार की बात करता है। वो ये नहीं कहता कि Tapasvi और पुजारी अलग अलग हैं। यार एक तरफ तो आप कहते हो कि आप जो है वो एकत्व को प्राप्त हो गए हो, और दूसरी तरफ आप हिंदू और हिंदुत्व में भेद करते हो, उसके बाद आप Tapasvi और पुजारी में भी भेद करने लगते हो। ये इनकी दूसरी बड़ी युक्ति है।
कि ये देश तपस्वियों का है, पुजारियों का नहीं है। तो क्या भाई पूजा पद्धति या जो पुजारी है, जो पूरे मन प्राण से और आराधना में लगा हुआ है, लोगों की एक आस्था का देवी प्रकृति तक पहुंचाने का एक माध्यम बना हुआ है, वो स्वयं में एक तपस्या नहीं है। तपस्या की परिभाषा क्या है? अपना कर्म करना निष्पृह भाव से, यही तो सबसे बड़ी तपस्या है। कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, मा कर्म हेतुर्भूर्मा न चेत् संगोस्त्व कर्मणि। तो इसका अर्थ भी हमारे Rahul Gandhi जी ने अलग तरह से दे दिया, क्योंकि वो गीता के भी ज्ञानी हो गए। Tapasvi और पुजारी अलग अलग तो हैं, लेकिन आपको Rahul Gandhi जी पुजारियों के माध्यम से देवी देवताओं को प्रसन्न करने के लिए उनकी अर्चना करते हुए एकाधिक बार मिल जाएंगे। अब यह कोई पूछे कि भाई हमारे यहाँ तो अद्वैत भी है, द्वैत भी है, हमारे यहाँ तो चारवाक भी दर्शन है, और ये सारे के सारे जो हैं ये मोक्ष के अभिलाषी हैं, ये, ये जो धर्म और कर्म के सिद्धांत में विश्वास रखते हैं, आप लगता है कर्म के सिद्धांत में कतई विश्वास नहीं रखते, क्योंकि आपके कर्म जो हैं वो सदैव दूसरों को गलत सिद्ध करने में और एक से द्वितीय बनाने में ही लगे रहते हैं। ये जैसा कि कालिदास ने भी कहा कि भाई द्वाभ्याम तृतीयो न भवामि राजम किम कारणम भोज भवानी मूर्खा। तो दो से दो में तीसरा नहीं घुसता है, जो दो में तीसरा घुस जाता है वो मूर्ख कहलाता है। तो कालिदास जी भी कह गए। तो आप जो है ये द्वैत और अद्वैत के बीच में तीसरे घुस के जो कार्यक्रम कर रहे हो Rahul Gandhi जी, वो मैं नहीं कह रहा, कालिदास जी कह रहे कि जो दो के बीच में तीसरा घुसता है ना वो मूर्ख होता है। पुनः आपसे क्षमा मांगता हूँ यदि आपको बुरा लग गया हो, क्योंकि ये तो कालिदास की उक्ति है, उसमें मैं क्या कर सकता हूँ। जब आप तरह तरह के भेद, तरह तरह के द्वंद्व जब आप क्रिएट करते हो, तो यह जो विशेषता है ये मार्क्सिज्म की है। यह जो विशेषता है वो पश्चिम के द्वंद्वात्मक सिद्धांत जिसको बाइनरी कहते हैं वो उसकी है, क्योंकि भारतीय सिद्धांत जो है वह सर्वसमावेशी है। एकम सत विप्रा बहुधा वदंती जब कहा जाता है तो यह होता है कि अंत में सब एक हैं, यानी कि जो उद्गम है वह एक है, लेकिन उसका जो प्रकटन है वह अलग अलग है। इसलिए celebrate the difference, being different जिसको कहते हैं, तो वो बीइंग डिफरेंट जो है वो सनातन का मूल तत्व है। और उस मूल तत्व में जिसको बार बार कहा जाता है अनेकता में एकता, वह इस स्तर पर आती है। उसी से एकम सत्य विप्रा बहुधा वदंती आता है, उसी से वसुधैव कुटुंबकम आता है, और <clears throat> उसी से अहिंसा परमो धर्म आता है। लेकिन ये सब अध्यात्म की बातें हैं, क्योंकि जब उसका प्रस्फुटन होता है तो वह अनेकानेक रंगों में बट जाता है। जिस प्रकार से प्रकाश के भी हमको सात रूप तो दिखाई ही पड़ते हैं और होते अनेकानेक हैं, उसी प्रकार से वह अनेकानेक तत्वों में बंटता है। मूल तत्व एक ही होता है। अब आप जो हैं वो अनेकानेक तत्वों में तो करते हैं विभेद, और फिर कहते हैं कि साहब कि मेरा तो अहंकार तिरोहित हो गया है। फिर गीता का ज्ञान और देते हैं कि साहब कि मेरा तो कोई लक्ष्य नहीं है और अर्जुन का भी कोई लक्ष्य नहीं था। अरे मूर्ख, गीता ने कहीं ये नहीं कहा है कि बिना लक्ष्य के आगे चलो। जी, गीता बिल्कुल स्पष्ट कहती है, सुख दुखे समे कृत्वा लाभालाभो जया जयो तस्मात् युद्धाय युज्यस्व नैनम पापम वाप्स्यसि। यानी सुख दुख को एक करके, लाभ अलाभ को एक करके, यानी निष्प्रभ भाव होके युद्ध में प्रवृत्त हो। युद्ध में प्रवृत्त क्यों हो? धर्म की रक्षा के लिए युद्ध में प्रवृत्त हो। यानी लक्ष्य तो आपके सामने रख दिया भगवान ने, अर्जुन के सामने लक्ष्य तो पूरी तरह स्पष्ट कर ही दिया। और आपने कहाँ से उपमा ली कि साहब के जब अर्जुन जो था वो मछली के आँख को भेद रहा था, तब वो उसने किसी भी फल की कल्पना नहीं की थी। अरे मूर्ख, बिल्कुल फल की कल्पना से ही उसने लक्ष्य साधा था। लक्ष्य का मतलब ही फल होता है। लक्ष्यहीनता जो है वह फल की चिंता न करने का अर्थ नहीं है, जिसको हमारे यहाँ बिल्कुल स्पष्ट रूप से अंग्रेजी में जब समझाते हैं तो कहते हैं कि focus on the process, result will come automatically, don't focus on the result. You focus on the result, you will spoil the process.
लेकिन उसका अर्थ ये नहीं कि रिजल्ट नहीं है उसके पास। कोई बैट्समैन खेलने जा रहा है, is focusing on the process, इसका मतलब ये नहीं है कि वो ये नहीं चाहता कि वो रन बनाए। उसका लक्ष्य है कि उसको टीम को जिताना है, उसको स्वयं के लिए अच्छा करना है, संभव हो तो शतक भी बनाना है, लेकिन उसमें लिप्त नहीं होना है। तुम्हारी समझ में कहाँ से आएगा ये निष्प्रह भाव? तुम्हारी समझ में कहाँ से आएगा? वो तो योग का भाव है। योग का भाव बिल्कुल स्पष्ट कर दिया गया है ना। ये जो सुख दुख के समय कृत्वा लाभा लाभो जया जयो है, ये योग का भाव है। समत्वम योग उच्यते, योग कर्मसु कौशलम। तो इसलिए भाई जो आप दूसरों को कहते हो ना कि थोड़ा शिवजी को पढ़ो, यार <laughs> शिवजी को कौन पढ़ सका है? कम ऑन राहुल बाबा, शिवजी को कोई पढ़ सका है क्या आज तक? जो शिवजी को समझ लेगा वो तो स्वयं शिव हो जाएगा, उसको पढ़ने की आवश्यकता कहाँ पड़ेगी भाई। इसलिए जो राहुल बाबा के दीर्घ वचन है, इन दीर्घ वचनों का आप सब श्रवण करें और उसके ऊपर जो मैंने बातें कही हैं उसको लेके उनका मनन करें, और <laughs> बाद में जो मैं कह रहा हूँ उसको सुने और उसके हिसाब से जरा Rahul Gandhi के बारे में सोचें कि पूर्णमदः पूर्णमदम पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। यह पूर्णता का, यह ब्रह्म का, यह एकत्व का, यह एकात्म का श्लोक है। यह अनंत का भी श्लोक है, यह आदि का भी श्लोक है, अनादि का भी श्लोक है, अखंड का भी श्लोक है। अब इतनी समझ आ जाए तुम्हारे Rahul Gandhi, तब तुम इस तरह की मूर्खता की बातें ना करो। जय हिंद, वंदे मातरम।